शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। आयुध निर्माणी मजदूर संघ ने किया आयुध निर्माणियों के निगमीकरण का विरोध। बेमुदत हड़ताल करने का पक्ष में सत्तानवे प्रतिशत कर्मचारियों ने किया मतदान। भारतीय मजदूर संघ की रक्षा इकाई भारतीय प्रतिरक्षा मजदूर संघ के आह्वान पर स्थानिक यूनियन आयुध निर्माणी मजदूर संघ के द्वारा केंद्र सरकार के मजदूर विरोधी नीतियां, आयुध निर्माणियों का निगमीकरण एवं एफडीआई में बढ़ोतरी के खिलाफ 8 जून 2020 से 12 जून 2020 तक आंदोलनात्मक कार्यक्रम किए गए, जिसमें 12 जून 2020 को अनिश्चितकालीन हड़ताल के लिए मतदान किया गया, जिसमें लगभग अट्ठानवे प्रतिशत कर्मचारियों ने हड़ताल के पक्ष में मतदान किया। आयुध निर्माणी बोर्ड के महानिदेशक द्वारा भारतीय प्रतिरक्षा मजदूर संघ को दिनांक 15 जून 2020 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा चर्चा करने वाली है एवं सभी वरिष्ठ महाप्रबंधक महाप्रबंधक को रक्षा मंत्रालय भारत सरकार द्वारा निर्देश दिए गए कि हड़ताल के संबंध में महासंघों के संलग्नित यूनियनों के साथ में चर्चा की जाने वाली है। इस चर्चा में सरकार द्वारा आयुध निर्माणियों का निगमीकरण निर्णय को रोका नहीं गया तो भारतीय मजदूर संघ, भारतीय प्रतिरक्षा मजदूर संघ से संलग्नित यूनियन ने देश भर में तीव्र आंदोलन कर हड़ताल पर जाने के लिए बाध्य होगी। उपरोक्त आंदोलनात्मक कार्यक्रम में भामस के विदर्भ प्रदेश उपाध्यक्ष, भाप्रमस के संरक्षक एस एन बाटवे, पर्यावरण मंच के एम एम रंगदड़े, सचिव आर पी चौरे, सीसी सदस्य हर्षल ठोमरे, आनिम संघ के अध्यक्ष एम एम व्यास, महामंत्री सचिन डाबरे, जेसीएम सदस्य संजय वानखड़े एवं समस्त पदाधिकारीगण और कार्यकर्ता उपस्थित थे।
रक्षा मंत्री मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। रक्षा मंत्री मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद।
12 जून को स्ट्राइक बैलेट का कार्यक्रम लिया गया है और लिया जा रहा है। आज सुबह पाँच बजे से ये स्ट्राइक बैलेट का कार्यक्रम लिया जा रहा है। हमारे जो महासंघ है, भारतीय प्रतिरक्षा मजदूर संघ, इनको बात, बातचीत के लिए, जो फेडरेशनों को बातचीत के लिए बुलाया गया, पंद्रह तारीख को बुलाया गया है। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड में पंद्रह तारीख को बातचीत के लिए बुलाया गया है और वहाँ पर जो भी बातचीत होगी वहाँ पर उपस्थित नहीं हो पाए तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा बातचीत होने वाली है। वैसे ही सभी ऑर्डिनेंस फैक्ट्रियों के जनरल मैनेजर्स को भी बुलाया गया है। उसके उसके पश्चात सभी जनरल मैनेजर्स को बुलाया गया है और सूचना दी गई है और उनकी भी मीटिंग होने वाली है।
है इस चैनल के माध्यम से ही हम बताना भी चाहते हैं और हर हमारा हमारे सारे आंदोलन इस चैनल ने दिखाए हैं। ये जो मोदी सरकार का रवैया है ये काफ़ी गलत रवैया है। ये हड़ताल में जाने का आज जो हमारा वोटिंग बैलेट हुआ है, आज शत प्रतिशत लोगों ने वोटिंग बैलेट किया है कि हड़ताल होना चाहिए, होने के पक्ष में किया है। हड़ताल कौन करना चाहता है? कोई हड़ताल नहीं करना चाहता, लेकिन ये सरकार मजबूर कर रही है हड़ताल करने के लिए। हड़ताल शौक नहीं है, मजबूरी हो गई है हमारी। और ये भारत सरकार को हम जताना चाहते हैं कि ये मजबूरी, अगर ये कर्मचारी है, ये जो मजदूर है, ये लोहा पिघलाने वाले मजदूर है, अगर इनसे टकराओगे तो आने वाले, इन्होंने तुमको गद्दी पे बैठाया है, गद्दी से उखाड़ फेंकने का काम भी ये मजदूरी करेगा, क्योंकि मजदूर वर्ग कोई छोटा वर्ग नहीं है, आधे से ज़्यादा मजदूर वर्ग है। तो भारत सरकार इसको जताया जाए। इसका एक बात आया है, अभी हमारे जनरल मैनेजर हमारे सारे यूनियनों से बात करने वाली है, पर इससे सॉल्यूशन नहीं निकलने वाला। हमको समझाने की या हमको बहलाने की कोई भी गवर्नमेंट इसमें कोशिश ना करे। हमको सीधा सीधा इसमें एफडीआई नहीं चाहिए।
पूरे देश भर में <clears throat> आंदोलन तो चल रहा है और बार बार सरकार को चेतावनी देने के बावजूद भी सरकार की नींद खुल नहीं रही है। पिछले बार पाँच दिन का स्ट्राइक करने के बावजूद भी हमारे तीनों फेडरेशन के साथ में जो एक निर्णय हुआ था कि ऑर्डनेंस फैक्ट्री बोर्ड को सक्षम करने की बात आई थी। ऑर्डनेंस फैक्ट्री बोर्ड को बताया गया था, हम लोगों ने ये भी कहा था कि हम 30 करोड़ तक का काम इस ऑर्डनेंस फैक्ट्री के जरिए करने के लिए तैयार है। तीस हज़ार करोड़ तक का काम जो है इस ऑर्डनेंस फैक्ट्री बोर्ड में करने के लिए तैयार है। लेकिन सरकार की एक नीति रही है, किसी भी परिस्थिति में इस निर्माणी का निगमीकरण हो। मुझे अच्छे से स्मरण हो रहा है, हमारे भारत के लाडले प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने एक वृत्तवाहिनी में कहा था कि जिस उद्योग का निगमीकरण होगा वो उद्योग जो है वो बिक गया, ऐसा समझिए। फिर ये सरकार का जो निर्णय है, जो ऑर्डनेंस फैक्ट्री का निगमीकरण की जो बात आ रही है, तो सरकार के पीछे का उसका उद्देश्य क्या है, यही भारतीय मजदूर संघ जानना चाहता है।
INBCN NEWS के लिए वाड़ी से सुनील शेट्टी के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।